हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 Math NCERT में प्रश्नावली एक दशमलव तीन के कुछ एग्जाम्पल चर्चा करेंगे। इसके पहले की वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप लोग क्रम से देखना है तो देख सकते हैं। साथ ही फिजिक्स और केमिस्ट्री की वीडियो मैंने बना के पूरे कंप्लीट कर दी है, आप लोग प्लेलिस्ट में आप देख करके उसे अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देके रखा है कि मान लीजिए कि एफ बराबर आपके पास दो तीन चार पांच है, फलन देके रखा है, और ये जो आपका ये जो आपका डोमेन है और सह डोमेन है तीन चार पांच नौ, ठीक है ना। जी में डोमेन कितना है तीन चार पांच नौ, जिसका प्रचित्रण है सात ग्यारह पंद्रह में। दो फलन इस प्रकार हैं कि एफ टू, अब इन पूरे की वैल्यू देके रखी, एफ टू का मान, एफ थ्री का मान, एफ फोर का मान, एफ फाइव का मान, एफ जी थ्री का मान, जी फोर का मान, जी फाइव का मान, जी नाइन का मान, ये सारी चीज दे के रखा है। बस आपको निकालना है जी ओ एफ। जी ओ एफ निकालना है, मतलब स्टूडेंट ध्यान रखना है एफ है ना, तो केवल एफ के मान को निकालना है, अर्थात दो तीन चार और पांच की वैल्यू निकालनी है। बस देखिए जी ओ एफ है मतलब जी ऑपरेशन एफ एक्स, और एक्स के जगह हमको लेना है दो तीन चार पांच। क्या क्या लेना है? दो तीन चार पांच। तो हल करते हैं, देखिए बहुत इजी है, बहुत ही आसान है, समझते हैं। तो आपको निकालना है जी ओ एफ, और मैंने क्या कहा स्टूडेंट, केवल आपको लेना है इस एफ के मान दो तीन चार और पांच को लेना है, ठीक है। तो जी ओ एफ टू, यदि मैं इसको कह दूं ये है G of G of F X, और एक्स के जगह कितना स्टूडेंट दो। चलिए आगे आप देखें कि एफ टू का मान कितना है, तो एफ टू का मान थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री। फिर आप बताइए जी थ्री का मान कितना है, तो जी थ्री का मान सेवन, तो ये हो गया सेवन, ये आपका करेक्ट हो गया, आंसर आ गया, कुछ भी कठिन नहीं है स्टूडेंट। अब आपको निकालना है गॉफ यानी जी ऑपरेशन एफ टू का हमने निकाल लिया, यहां पर देखिए थ्री फोर फाइव चारों का निकालना है क्रम से, ठीक है ना, चारों का निकालना है, मतलब जी ओ एफ गॉफ थ्री निकालना है आपको। तो इसको मैं लिख सकता हूं जी ऑफ एफ थ्री। चलिए एफ थ्री देखें स्टूडेंट कितना है, तो एफ थ्री का मान कितना है फोर, ठीक है ना, कितना है फोर, तो आपका आ जाएगा जी फोर। अब आप बताइए जी फोर कितना है आपके पास, तो जी फोर का मान है सेवन, तो इसका मान भी आ गया सेवन, ठीक है ना। इसके बाद आपको निकालना है, किसका निकालना है, तो जी ओ एफ गाफ फोर, तो इसको आप कैसे अरेंज कर सकते हैं, जी ऑपरेशन मतलब जी ऑफ एफ फोर। अब आप ही बताइए एफ फोर का मान कितना है, तो एफ फोर और एफ फाइव दोनों का मान है फाइव, तो जी फाइव हो गया, क्योंकि एफ फोर का मान है फाइव। अब जी फाइव का मान बताएं तो जी फाइव का मान देखें कहां पे, जी फाइव का मान है इलेवन, तो आपका हो गया इलेवन। ठीक है ना, क्लियर? इतना तो समझ में आ ही गया होगा। अब आपको निकालना है गॉफ जी ऑपरेशन एफ फाइव निकालना है, तो क्या हो जाएगा जी ऑफ एफ फाइव। क्लियर है ना। अब एफ फाइव का मान क्वेश्चन से देखें तो एफ फाइव का मान कितना है फाइव, तो हो जाएगा जी फाइव, और जी फाइव का मान है इलेवन, तो ये हो गया इलेवन। बस यही निकालना था और आपके आंसर चारों के चारों कंप्लीट हो चुके हैं। जी ओ एफ निकालना था स्टूडेंट, तो आ गया है। इस प्रकार से आसानी से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। देखिए आप यदि एग्जाम्पल्स के सारे क्वेश्चन समझ लेते हैं ना, जो एग्जाम में आएंगे उन्हीं को करा रहा हूं, जो नहीं आते उनको मैं नहीं कराऊंगा। आप किसी भी बोर्ड से हैं कोई दिक्कत नहीं, तैयारी कर सकते हैं, मेथड वही स्टूडेंट। कई लोग हमारे साथ यूपी से जुड़े हुए हैं, राजस्थान, बिहार और एमपी के तो जुड़े ही हैं स्टूडेंट। तो सारे लोगों से मैं ये कहना चाहूंगा कि आप लोग मेथड पढ़ें, विधि पढ़ें, किसी भी राइटर का बुक लिए हैं ना आप, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन आज का। अब चर्चा करते हैं अपन दूसरा क्वेश्चन पर। तो आपके पास दूसरा क्वेश्चन देके रखा है कि यदि एफ एक्स बराबर mod of x, mod f x दिया है और जी एक्स बराबर फाइव एक्स माइनस टू, तो जी ओ एफ और एफ ओ जी का मान निकालना है। जी ओ एफ है ना, किस रिस्पेक्ट पर, तो एक्स रिस्पेक्ट पर निकालना है, मतलब जी ओ एफ एक्स, मतलब जी ऑपरेशन एफ एक्स, और एफ ओ जी का मतलब होता है F operation G X. Clear student? तो चलिए हल करते हैं। हल करते ध्यान रखना, जो भी दिया हो उसको आप बिना सोचे समझे लिख दो कि एफ एक्स बराबर मॉड एक्स दे के रखा है व जी एक्स बराबर आपको दे के रखा है mod of five x minus two. Mod का मतलब ये होता है कि यदि माइनस है तो प्लस दे देगा, यदि प्लस है तो प्लस रहेगा ही रहेगा। क्लियर है? इतना तो समझ गए आप कि जी ओ एफ और एफ ओ जी निकालना है। चलिए अब पहले हम जी ओ एफ निकालते हैं। जी ओ एफ क्या निकालते हैं, जी ओ एफ है ना, एक्स निकालना है तो गॉफ एक्स, क्लियर है ना। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं G of F X, F X. अब आप ही बताइए कि आपके पास एफ एक्स का मतलब मान कितना देके रखा है स्टूडेंट, तो देके रखा है mod of x, mod of x है। क्लियर है ना, मॉड ऑफ एक्स है, ध्यान रखिएगा मॉड ऑफ एक्स है। इसके आगे बस थोड़ा सा आपको समझना है कि जी एक्स में फाइव एक्स माइनस टू है, जी एक्स में फाइव एक्स माइनस टू है, तो एक्स के जगह मॉड ऑफ एक्स रख दें तो ये हो जाएगा five mod of x minus two, फिर मॉड लगा दें।
तो कितना हो जाएगा आपका, देखिए ये मॉड ऑफ एक्स बराबर एक्स ही होगा, ठीक है ना। तो आप चाहे इतना ही रहने दें और चाहे इतना लिख सकते हैं स्टूडेंट कि मॉड ऑफ एक्स बराबर एक्स ही होगा, तो फाइव एक्स माइनस टू यही होगा आपका मान। क्लियर, यहाँ ही आंसर आ जाता है आपका, यहाँ ही आंसर आ जाता है, और चाहे तो आगे तक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है ना। चलिए आपका जी ओ एफ आ गया, एफ ओ जी निकालना स्टूडेंट, एफ ओ जी, चलिए निकाल लेते हैं एफ ओ जी ऑफ एक्स, ठीक है ना। ध्यान रखना है आपको कि एफ ओ जी निकालना है, तो यहां पर हो जाएगा एफ ऑफ जी एक्स, ठीक है। अब ध्यान दीजिए एफ है, जी एक्स की वैल्यू कितनी है, जी एक्स की value mod of five x minus two, ये मॉड के अंदर है स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये आपका जी एक्स का मान रखा mod of five x minus two. अब देखिए आपके पास एफ एक्स बराबर मॉड एक्स है, एफ एक्स बराबर मॉड एक्स है, एफ एक्स बराबर मॉड एक्स है, तो यहां पर एफ एक्स बराबर मॉड एक्स है, ये पूरा एक्स है, तो मॉड एक्स, मॉड एक्स और एक्स के जगह है mod five x minus two, double mod लग गया, तो डबल मॉड लगाने से कोई मतलब नहीं है, वही चीज है, तो अब सिंगल मॉड लगा दें एफ एक्स माइनस टू, बस आपका यही आंसर हो गया। फलन के अंदर फलन रखना होता है, बस आपको इतना थोड़ा समझना पड़ता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, आज ये छोटा सा वीडियो रहेगा, ठीक है ना। तीन क्वेश्चन का आज टारगेट है, एक क्वेश्चन और देखते हैं। तो ये रहा तीसरा क्वेश्चन, माना एफ एक्स बराबर under root one minus x और जी एक्स बराबर लॉग एक्स, तो एफ ओ जी का मान निकालना है। बहुत सिंपल है, इजी वे आप निकाल सकते हैं, इसको हल करना है आपको। तो जो भी दे के रखे ना स्टूडेंट उसे आप लिख लें कि आपके पास एफ एक्स बराबर कितना है under root one minus x, और आपके पास जी एक्स कितना है, तो जी एक्स का मान है लॉग एक्स। ये तो आपके पास दे के रखा था, इतना आप आसानी से लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं ना, इतना तो आप समझ चुके होंगे। अब हमको निकालना है क्या, F O G, F O G X निकालना है। आपके पास एक्स नहीं दे के रखा है तो अपने से मान लेना है कि हमको एफ ओ जी एक्स निकालना है, मतलब फॉग एक्स निकालना है, मतलब एफ ऑपरेशन जी एक्स निकालना है। चाहे आप कुछ भी समझे, अपने हिसाब से समझे, अपने माइंड में लॉजिक लगा के एफ ओ जी फॉग और गॉफ ऐसा माइंड में लॉजिक लगा लें बस, ठीक है ना। चलिए तो इसका मतलब है F of G X, clear है ना। अब आप ही बताइए जी एक्स की वैल्यू कितने स्टूडेंट, तो जी एक्स की वैल्यू है लॉग एक्स, कितनी है लॉग एक्स, क्लियर है ना। जी एक्स का मान लॉग एक्स है। अब एफ एक्स बराबर आपके पास अंडर रूट था, तो एक्स की जगह एक्स था, अब यहां पर एक्स की जगह लॉग एक्स है, तो वन माइनस लॉग एक्स हो गया, वन माइनस लॉग एक्स हो गया, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। लेकिन अभी यहां पे ऐसा भी पूछा होता जी ओ एफ एक्स, तो इसको भी हम निकाल सकते थे कि जी ऑफ जी ऑफ एफ एक्स, फिर हमको यहां पर रखना पड़ता है एफ एक्स का मान under root one minus x, under root one minus x. इसके बाद स्टूडेंट आपके पास जी एक्स बराबर लॉग एक्स है, जब एक्स है तो लॉग एक्स है, अब एक्स के जगह यहां पे क्या है under root one minus x, तो इसका आंसर हो जाता log under root one minus x, ये आपका आंसर हो जाता। इस प्रकार से तीन क्वेश्चन आप लोगों ने देख लिया है ना, आशा करता हूं समझ में आ गया होगा। और इसी प्रकार क्वेश्चन मैं लाता रहूंगा। अभी ये छोटा सा वीडियो बना रहा हूं, तीन क्वेश्चन का टारगेट ही था। क्रम से आपको वीडियो मिलेंगे और चैप्टर पूरा कराने का मेरा काम है, आपको पूरे कंप्लीट कोर्स देने का मेरा काम है। मैंने ठेका लिया है, मैं वादा करता हूं आपसे, आप बस पूरे वीडियो देखें, क्रम से समझें, टॉपिक बाय टॉपिक आप देखते रहें, पूरा बेसिक चीज समझते रहें स्टूडेंट। सारा चीज मैं कराऊंगा, ये मेरा जवाबदारी है, ठीक है। तो फिर चलते हैं स्टूडेंट, मिलते हैं अगले वीडियो में। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और साथ में आपको क्रम से वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट विजिट कर लीजिएगा। साथ ही आप फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी वीडियो देख सकते हैं, मैंने पूरे कंप्लीट कोर्स करा दिए, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। मिलते हैं अगली वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।